हालो फ्रेंट्स, विल्गम बैक टी इंवस्मेंट अन्वलाउग्ट, आज ए 12 अगल, कुछ दिन पहले करीब, दो दिन पहले, दर्स तारीकों हम दे अपनी क्लाइंट के साथ डिसकसन किया था कुछ स्टॉक के बारे में, तो पहले हम कुछ उस स्टॉक को रिव्यू करेंगे और फिर आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, कुछ ऐसे दो-तीन स्टॉक की जो 52 वीक हाई अभी दे रहे हैं, और फ़र चांस है कि आगे जाके और भी अच्छा वो परफॉर्म करें, तो पहले हम देख लेते हैं कि हमारा कॉंसा वान सा जो डिसकसन हुआ था, वो क्या है तो 10 तारीका यह आप देख सकते हैं, यह वाट्टाप हमारे वाट्टाप ग्रूप का स्क्रीन शॉट है, 10 तारीक को हमने 10-12 तक के लिए यह पोजिशन था, टार्टा केमिकल्स 950 रुपे में, तो चलिए पहले टार्टा केमिकल्स का हम दो चार्ट देखते हैं, तो टार् 9% का हमें प्रॉफित मिला है, आने वाले बस 3-4 दिन में, 10 तारीक, 11 तारीक, 12 चुटी था, और 2-3 वरकिंग दे में हमें यह देखनी को मिला है, तो यह तो हमारा पहला स्टाप था, तो यह स्टाप हमने क्यों पिक किया था, यह हमने रिजर्ज के बेसिस पे पिक किया था कमपणी का हज़र काफी अच्छा था, जिसकारण से हमें लगा कि इसमें हमें आने वाले कुछ दिनों में ही एक तेजी देखनी को मिल जखती है, तो यह तार्टा के मिला पिक करने का हमारा जो मोटो था, वो यह था, और 2 जो हमारा था, वह हमारा था, वह है फाइन और्ग कॉल दिया था, 58-20 के करीब, यह यहां पे कहीं से है शायद, 58-20, तो यहां पे जो वो ख्लोजिंग दे रहा था, उस दिन हमने कॉल दिया था, और फिर से वहां से 2-3 दिन में कमपणी में अपना हाई बना लिया था, 68-100 का, पुपी 8-6800 में एक दिन में 18-20 का राइस हमें इस ट्रॉफ में भी रेखने को मेरा, लेकिन फिर वहां से यह करेक्शन हुआ और अभी आके बोलिए कि लगवग 7-8% का प्रॉफित हमें दे रहा है, तो दो दिन में 7-8% का प्रॉफित इसमें और उधर लगवग 20- का प्रॉफित, तो अच्छे कॉल्स थे, कॉल्स ने अच्छा पोफिर्म किया और जो लास्ट हमा रहा था, उसने ज्यादा कुछ खास पोफिर्म नहीं किया था, तीसा था महिंद्रा हॉलिडेई 250 पे, तो जहां तक मुझे याद है महिंद्रा हॉलिडेई अभी 250, 60 के अरा तो यह हमारे पिछले तीन कॉल्स थे, जो कि हमने 10 तारी के करीब दिया था, Wednesday को 10-12 अगस्त के लिए यह ट्रेट था, तो जिन्होंने हमारा कॉल्स दिया है, I hope they are enjoying, और अगर आप हमारे WhatsApp जूप में जूरना चाहते हैं, तो उपर नंबर मेंशन है, आप वहां पे, कॉल कर करके हम से कंसर्ट कर सकते हैं, यह तो बात हुई हमारे पिछले कॉल्स की, अब जो नेक्स हम डिसकर्स करने वाले हैं, वो अभी जो तीन चेर हम फिर से डिसकर्स करेंगे, जो कि अभी 52 वीक हाई का बेक आउट देने वाले, तो पहला जो हमारा कॉल राएगा, वो है टाट अच्छा पोफॉर्म क्या है, बहुत लोग का मल्टी वेगल, यह अल्रेडी बन चुगा है, पर इसमें अभी भी पोटेंचल है, I agree कि कंपनी का पी काफी जादा हाई है, पर अगर कोई कंपनी काम करती है, उनका प्रॉफिट बढ़ता है, तो पी हाई होना वो लाजमी है, तो इसमें कोई जादा सोचने समझने वाली बात नहीं है, फाइनली आज कंपनी पांच दिल्जट पर ट्रेड कर रही है, यहाँ पर इक कंपनी का हमें ब्रेक आउट देखने को मिला था, 9300 के करीब, 9300 करीब का हाई बनाया था, लेकिन पर से हमें एक पॉल देखने को मिल पर से कंपनी बढ़ा और अब हमें यह 52 वीक हाई का एक ब्रेक आउट दिया है, करके दिन हाई ब्रेक आउट दिया था, लेकिन आज हमें इसमें काफी अच्छा एक ग्रोर देखने को मिल जा और अगर हम वाल्म के और नजर डाले तो वाल्म में हमें एक अच्छी बढ़ह एक तो आप अपने रस्क अपिटाइड को देख सकते हैं और दूसरा आप 9000 के करीब का आप स्टॉप्रोस लगा सकते हैं, यह 1100 पॉइंट का आप स्टॉप्रोस लगा के इस कंपनी में अपना बोजिशन बना सकते हैं, यह कंपनी लॉंग टम के लिए है, शॉर्ट टम मे अब अगर आप ट्रेट करना चाहते हैं, लेकि लॉंग लॉंग टम में अच्छा बैसा बना के देगी और सेकेंड तीग की का टाटा ब्रांड का जो एक हम सब के अंदर एक पॉजिटिव वाइट है, तो उसकारण से भी हम बहुत है कि कंपनी अच्छा परपर्स करने वाल अपना पॉजिशन बनाने का सोच सकते हैं, दूसरा जो हमारा आज का कॉल रहेगा वो है, गुजरात फ्लोरो केमिकल्स का, तो अगर हम गुजरात फ्लोरो केमिकल्स का चार्ट ओपन करें, तो अब देखें इसमें भी हमें एक 52-week हाइक-प बेकाउट मिलने वाला है, यह पांट फ्लोर पर ट्रेड हो रहा है, तो सादगुना हो चुका है, 2021 से लेके, और बेस के लास तक में, यह बहुत लोगों का, यह भी मुल्टिपेजर बन चुका है, अभी मुजरा थी टू-week का हाइए, लेक्त फ्लोरो पर को मिल जाए तो अगर आपका पॉजिशन बन अगर देखा जाए आप लोंग तर्म के लिए इसको लेके जख सकते हैं अगर जो हमारा कॉल जहेगा आज का ठर्ण मेंसे वो है FCL का फिनोटिक्स केमिकल का यह भी कंपनी अच्छी और यह भी अभी तक हो बहुत लोगों का मुल्टिवेकर बंच चुगा है यह भी बहुत लोगों का मुल्टिवेकर है देखिए जो कंपनी बढ़ती है वो बढ़ती है और अगर यही पर मैं आपको कि उसका अगर आप ध्यान रखेंगे ना तो आपके लिए लॉंग टर्म में ऐसा बनाना करते हैं भी मुश्किल नहीं होगा बस कुछ-कुछ छोटा-छोटे चीजों का आपको ध्यान रखना है लॉंग कम के लिए और अगर आप एक पोजिशनल और स्विंग ट्रेड है आप रिजल्स ट्रैक कीजिए आप चार्ट पढ़ना सीखे तो यह सब कुछ-कुछ चीजे हैं जिससे आप शॉर्ट टर्म में कि इस पूजिए पूजिशनल ट्रेड में आप ऐसा कमा करते हैं बाक तुछ तो फिनोलेक्स के बारे में बात कर रहे थे नहीं से पचास ट्रेड है अभी 250 फेर के आजपास ट्रेड हो रहा है तो अगर आप इसमें बनाते हैं तो यह वाला जो है यहां पर आपके स्टॉप स्टॉप लॉस है और देखा जाए तो अगर मैं देखू तो यहां से आपको सौपटास से सतर पॉइंट का आपको टागेट मिलने का संभावना है तो इसमें भी आप बने रहे हैं सारे जो कॉल्स हैं एक तो 52 वीक हाई के उपर हमने चूज करके दिया है और सेकेंड की इस दिया है तो अगर आप डेली कॉल्स के लिए हमसे वहां पर जुड़ना चाहते हैं तो अगर आप हमारे प्राइम बनना चाहते हैं जिसका कॉल्स हम लोग जो भी कॉल्स आदा है वो वाच्ट गूप पर शेयर करते हैं तो उसके लिए आप स्क्रीम पर निम्बर मेंशन है जोणी on-line भी चलते हैं तो बारे प्राइम और Water यक लिए हमारा आप सब्सक्राइब कर सकते हैं उसके लिए हमारा कर सकते हम से बात कर सकते हैं almost हर week पे 2 class हमारा start होता है 2 batch हमारा start होता है तो आपको एक week के अंदर कोई ना कोई batch जरूर allot हो जाएगा मेरा आज का वीडियो यही पर फदम होता है I hope आपको मेरा इंगलाइस अज़ा लगा होता यह जो 52 week high breakout के स्टॉक्स की अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए बाबाई टेक केर